आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है कोई Redmi या फिर Mi या फिर Xiaomi का कोई फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को रीसेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आपके फ़ोन में अलग से कोई सेटिंग्स रीसेट करने का ऑप्शन नहीं होता है, ओनली आप नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं। तो सेटिंग्स रीसेट करने के लिए यहाँ पर आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स या फिर मैनेज ऐप्स के नाम से। ऐप्स पर क्लिक करके आपको मिल जाएगा मैनेज ऐप्स, इस पर आप क्लिक करिए और आपके फ़ोन के यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। अब आपको सर्च करना होगा यहाँ पर सेटिंग्स, यहाँ पर आपको मिल जाएगा नीचे स्क्रॉल करने पर, नहीं तो आप ऊपर सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं सेटिंग्स को और आप देख सकते हैं इस टाइप से आपको मिलेगा सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन आएगा फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करिए और उसके बाद ओके करिए और उसके बाद आपको मिलेगा क्लियर डेटा, इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करिए और ओके कर दीजिए। अब ओके करने पर यहाँ पर आपके फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी। और इसका दूसरा तरीका है, यहाँ पर आप सेटिंग्स पर क्लिक करके ऐप इन्फो पर क्लिक करके सेम पेज पर आ सकते हैं और यहाँ पर फोर्स स्टॉप करके क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। यहाँ पर उसके बाद इस तरह से आप सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं अपने Redmi या फिर Mi के फ़ोन में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।